इंडिया में म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री तिरपन लाख करोड़ से भी ज़्यादा की है और जिसका थर्टीन परसेंट पार्ट ETFs का है। वैसे तो इंडिया में ETF, exchange traded funds 2002 से ही अवेलेबल हैं, लेकिन 2016 के बाद से ही इनमें एक रैपिड ग्रोथ देखने को मिली है। 2017 में जहां ETF investment मात्र तिरालीस हज़ार करोड़ था, 2024 में यह इन्वेस्टमेंट सात लाख करोड़ से भी ज़्यादा है। इसीलिए आप डायरेक्ट स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं या फिर फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट करते हैं, आप ETFs को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। ETF हमारे पोर्टफोलियो का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा भी हो सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम ETFs को डिकोड करेंगे, जानेंगे इनके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं, इनकी वर्किंग कैसी है, इनमें इन्वेस्टमेंट करने के क्या-क्या डिसएडवांटेज हो सकते हैं, म्यूचुअल फंड से ये कैसे डिफरेंट हैं और हमें म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर ETFs में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष, आपका पर्सनल फाइनेंस कोच। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ETF या फिर एक्सचेंज ट्रेडेड फंड ये कलेक्शन ऑफ सिक्योरिटीज ही होते हैं जिन्हें हम म्यूचुअल फंड से कंपेयर कर सकते हैं, बट इनमें एक फंडामेंटल डिफरेंस होता है। ETFs को हम स्टॉक्स की तरह एक्सचेंज में ट्रेड कर सकते हैं, जो कि नॉर्मल म्यूचुअल फंड से पॉसिबल नहीं होता है। ETFs पैसिव फंड्स होते हैं, मतलब कि इनका जो पोर्टफोलियो है एक्टिवली मैनेज नहीं होता है, बल्कि ये किसी न किसी बेंचमार्क इंडेक्स को फॉलो करते हैं, जैसे कि निफ्टी 50, S and P 500। और ETF सिर्फ स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करते हैं ऐसा नहीं है, हर एसेट क्लास में, हर कैटेगरी में इनके थ्रू हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। हर स्टॉक कैटेगरी, चाहे वो लार्ज कैप हो, मिड कैप हो, स्मॉल कैप हो, थीमेटिक हो, सेक्टर बेस्ड स्टॉक हो, हर एक स्टॉक कैटेगरी के लिए हमारे पास ETFs के ऑप्शन अवेलेबल हैं। इसके अलावा गोल्ड, सिल्वर, इंटरनेशनल इक्विटीज़ के लिए भी ETFs अवेलेबल हैं। उसके अलावा कुछ फैक्टर बेस्ड ETFs होते हैं जिन्हें हम स्मार्ट बीटा ETF कहते हैं, उनमें भी हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। अल्टीमेटली हमारे पास इंडिया में 200 से भी ज़्यादा ETFs के ऑप्शन अवेलेबल हैं, जिनके थ्रू हम हर एक स्टॉक कैटेगरी एंड हर एक एसेट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ETFs में इन्वेस्टमेंट करने के कुछ एडवांटेजेस हैं, जैसे कि जब हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उनकी यूनिट्स हमें दूसरे दिन अलॉट होती है। वहीं जो ETFs होते हैं स्टॉक्स की तरह रियल टाइम बेसिस पे ट्रेड करते हैं और जब हम कोई परचेज करते हैं तो हमें करंट प्राइस पे उसका अलॉटमेंट होता है। ऐसे में यदि आप स्टॉक मार्केट के शॉर्ट टर्म मूवमेंट का एडवांटेज उठाना चाहते हैं तो वह म्यूचुअल फंड के साथ नहीं कर सकते हैं, लेकिन ETF के साथ आप कर सकते हैं। ETFs का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है इनका लो कॉस्ट होना है। जहां mutual fund, even index fund का जो एक्सपेंस रेशियो है वह ETF से काफ़ी हाई होता है एंड ETF का एक्सपेंस रेशियो म्यूचुअल फंड के कंपैरिजन में काफ़ी कम होता है। For example ICICI Prudential Nifty 200 momentum 30 ETF का एक्सपेंस रेशियो 0.30% है। वहीं इसी ETF का जो इंडेक्स वर्जन है उसका एक्सपेंस रेशियो 0.40% है।
जहाँ ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं तो कुछ डिसएडवांटेजेस भी हो सकते हैं। जैसे कि ईटीएफ में एक्सपेंस रेशियो तो काफ़ी कम होता है, बट उस एक्सपेंस रेशियो के अलावा हमें कुछ जो चार्जेस हैं वो अलग से पे करने होते हैं। जैसे कि जो ईटीएफ्स होते हैं स्टॉक्स की तरह होते हैं, इसलिए उन्हें हम सिर्फ डीमेट अकाउंट में ही स्टोर करके रख सकते हैं। ऐसे में जो डीमेट अकाउंट होते हैं उनके लिए हमें कुछ एनुअल फीस पे करना होता है। उसके अलावा broker commission, demat charges, security transaction tax, SEBI turnover fees, stamp duty and GST हमें अलग से पे करना होता है। ईटीएफ्स के साथ एक दूसरा इशू भी हो सकता है। बहुत सारे ईटीएफ्स ऐसे होते हैं जिनमें ट्रेडिंग वॉल्यूम काफ़ी कम होता है। ऐसे में लिक्विडिटी का जो इशू है वह हो सकता है, क्योंकि ईटीएफ स्टॉक्स की तरफ वर्क करते हैं तो उनमें हम जो भी बाइंग सेलिंग करते हैं किसी दूसरे इन्वेस्टर से करते हैं। ऐसे में कभी हमें अपनी यूनिट्स को सेल करना है और ट्रेडिंग वॉल्यूम काफ़ी कम है, लिक्विडिटी कम है, और जब हम अपनी यूनिट्स को सेल करना चाहते हैं तो हो सकता है कि सामने कोई बायर अवेलेबल ना हो और हम अपनी यूनिट्स को सेल ना कर पाएँ, या फिर हमें सेल करने के लिए अपने जो यूनिट्स को है कम प्राइस में सेल करना पड़े, तो यह भी एक लॉस हमारे ईटीएफ इन्वेस्टमेंट में हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि हमें लार्ज क्वांटिटीज़ में अपने इन्वेस्टमेंट को सेल करना है, बट मार्केट में वॉलेटिलिटी भी है और ट्रेडिंग वॉल्यूम भी कम है, लिक्विडिटी भी कम है, तो हम अपनी लार्ज क्वांटिटीज़ को एक साथ सेल नहीं कर पाएंगे। ऐसे में हमें थोड़ा-थोड़ा करके सेल करना होगा और मार्केट यदि डाउन डायरेक्शन में है, नीचे गिर रहा है, ऐसे में हमें उससे भी एक लॉस हो सकता है। बहुत सारे sector based and smart beta ETFs होते हैं जिनमें लिक्विडिटी काफ़ी कम होती है। ऐसे में कभी इमरजेंसी में हमें अपने इन्वेस्टमेंट को विड्रॉ करना है तो वह हम नहीं कर पाएंगे, तो यह भी एक कंसर्न हो सकता है ईटीएफ इन्वेस्टमेंट के साथ। इसीलिए जब भी हम ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो उन ईटीएफ्स का हमें ट्रेडिंग वॉल्यूम देखना ज़रूरी है। जितना ज़्यादा ट्रेडिंग वॉल्यूम होगा उतना ही कम लिक्विडिटी का इशू होगा। ईटीएफ्स में हमें ट्रैकिंग एरर देखने को भी मिलता है। जब हमारे ईटीएफ के रिटर्न बेंचमार्क इंडेक्स के रिटर्न से यदि डिफरेंट होते हैं तो उसे ट्रैकिंग एरर कहते हैं। हालांकि ईटीएफ्स का जो ट्रैकिंग एरर है वह म्यूचुअल फंड या फिर इंडेक्स फंड के ट्रैकिंग एरर से काफ़ी कम होता है। ईटीएफ्स एंड इंडेक्स फंड काफ़ी सिमिलर होते हैं और हम इन दोनों का एक एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन कर सकते हैं, क्योंकि जो ETFs and index fund होते हैं दोनों ही पैसिव फंड्स होते हैं, दोनों ही किसी न किसी बेंचमार्क इंडेक्स को फॉलो करते हैं एंड दोनों ही काफ़ी लो कॉस्ट होते हैं। यदि इंडेक्स फंड की बात करें तो उसका जो सबसे बड़ा एडवांटेज हमें मिलता है कि इसमें हमें सिस्टमेटिक ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, S I P, S W P, S T P. बहुत सारे इन्वेस्टर जो होते हैं मंथली ऑटोमेटिक वे में इन्वेस्टमेंट करते हैं। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए जो इंडेक्स फंड है काफ़ी कन्वीनियंट होते हैं। वहीं ईटीएफ में हमें ये सिस्टमेटिक ऑप्शन देखने को नहीं मिलते। हालांकि कुछ ब्रोकर हमें मंथली इन्वेस्टमेंट का बेनिफिट देते हैं, बट वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है। इंडेक्स फंड क्योंकि म्यूचुअल फंड ही होते हैं, तो ऐसे में जब हम इंडेक्स फंड में हम जो भी बाइंग सेलिंग करते हैं वह एएमसी से करते हैं। ऐसे में म्यूचुअल फंड में लिक्विडिटी का कोई भी इशू नहीं होता है, हम कभी भी अपना जो है पोर्टफोलियो विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन यदि ईटीएफ्स में ट्रेडिंग वॉल्यूम डाउन है, कम है, तो फिर लिक्विडिटी का एक इशू हमें देखने को मिल सकता है।
ई टी एफ स्टॉक्स की तरफ वर्क करते हैं, रियल टाइम में ट्रेड होते हैं। ऐसे में हम जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं उसमें हमें रियल टाइम बेसिस पे जो एन ए वी है वह अलॉट होती है। तो यदि आप एक एक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर हैं, मार्केट के मूवमेंट को ट्रैक करते हैं और शॉर्ट टर्म मूवमेंट का बेनिफिट उठाना चाहते हैं, यदि आप मार्केट की साइकिल को देखकर इन्वेस्टमेंट करके जो मार्केट में मूवमेंट है उससे बेनिफिट लेना चाहते हैं तो ई टी एफ एक आइडियल ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि यह जो ट्रेडिंग है वह म्यूचुअल फंड में पॉसिबल नहीं है। ई टी एफ्स में हम ट्रेड भी कर सकते हैं जैसा हम स्टॉक्स में करते हैं, वह हम म्यूचुअल फंड में नहीं कर सकते हैं। इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट के लिए भी ई टी एफ काफ़ी कन्वीनियंट हो सकता है, क्योंकि डायरेक्ट इंटरनेशनल स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करना काफ़ी रिस्की हो सकता है और म्यूचुअल फंड में एक वन बिलियन डॉलर की आर बी आई की कैपिंग है। इस कारण हम म्यूचुअल फंड के थ्रू भी अभी इंटरनेशनल स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन ये जो लिमिट है ई टी एफ्स के लिए सेपरेट होती है। ऐसे में अभी हम ई टी एफ के थ्रू इंटरनेशनल स्टॉक्स में इजीली इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यदि हम डायरेक्ट इक्विटी में भी इन्वेस्ट करते हैं एंड म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करते हैं तो ई टी एफ्स में लमसम इन्वेस्टमेंट को हम कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट इक्विटी का जो इन्वेस्टमेंट है काफ़ी रिस्की हो सकता है, तो उस पोर्टफोलियो को हम ई टी एफ से कंपनसेट कर सकते हैं। ई टी एफ एक राइजिंग एसेट क्लास है, इसीलिए हमें अपने पोर्टफोलियो में ई टी एफ्स को भी कंसिडर करना चाहिए। साथ ही हम गोल्ड में भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इंडेक्स फंड या म्यूचुअल फंड से बेटर ऑप्शन ई टी एफ ही होगा। यदि ई टी एफ से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट है या फिर म्यूचुअल फंड से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि आप अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग मेरे साथ करना चाहते हैं या फिर अपना पोर्टफोलियो मेरे साथ रिव्यू करना चाहते हैं तो नीचे दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।